हेलो फ्रेंड्स, मैं राशिद अली एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल polytechnic Classes में। फ्रेंड्स, जैसा आपको पता है कि अब तक हम एट लेक्चर कवर कर चुके हैं और ये हमारा लेक्चर नंबर नाइन है। अगर आपने हमारे एट लेक्चर नहीं देखे हैं तो जाकर पहले उनको देख लीजिए। उन लेक्चर का जो लिंक है वो हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करा दिया है, आप वहां जाकर उसको वॉच कर सकते हैं। फ्रेंड्स, एक चीज़ और बता दें कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे वाले बेल आइकन को दबा दीजिएगा, जिससे हम जितने भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। फ्रेंड्स, एक चीज़ और बता दें कि अगर आप हमारे जो वीडियो लेक्चर है उसका पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं, polytechnic के किसी भी Branch, किसी भी सब सेमेस्टर का, आप किसी भी सब्जेक्ट का पीडीएफ नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारी telegram group को ज्वाइन कर लीजिएगा। telegram group का जो लिंक है वो हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करा दिया, आप वहां जाकर उसको ज्वाइन कर लीजिए और polytechnic के सारी Branch, किसी भी Branch या किसी भी सेमेस्टर के आप नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए इसी क्रम में आज हम स्टार्ट करते हैं अपना लेक्चर नंबर नाइन। और लेक्चर नंबर नाइन में हम पढ़ने वाले हैं सेकंड चैप्टर का जो हमारा लास्ट थ्योरम है, MaximumPowerTransferTheorem, उसको। तो फ्रेंड्स, अगर हम MaximumPowerTransferTheorem की बात करें तो मैक्सिमम पावर जो ट्रांसफर थ्योरम है उसका स्टेटमेंट हमको देखने से पहले पहले हम दो बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। पहला बिंदु ये है फ्रेंड्स कि इससे प्रीवियस लेक्चर तक हम जितने भी थ्योरम्स पढ़ चुके हैं, superposition theorem हो गई, thevenin's theorem हो गई, Nortons theorem हो गई, और आज हमारी जो MaximumPowerTransferTheorem है इसमें कहीं ना कहीं बहुत सारी सिमिलैरिटीज़ हैं, एक दूसरे से इंटरकनेक्शन है। तो आप स्टार्टिंग से सारी जो थ्योरम से उसको देख लीजिए और अपने नोट्स ज़रूर बनाते हुए चलिए, जिससे एग्ज़ाम के समय आपको ज़्यादा हार्डवर्क ना करना पड़े, आप स्मार्ट स्टडी से बहुत अच्छे मार्क्स गेन कर पाएँ। तो साथ के साथ आप नोट्स बनाते हुए चलिए, मेरा ये पर्सनल सजेशन है फ्रेंड्स, और आप बहुत अच्छा स्कोर करने वाले हैं। तो, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। फ्रेंड्स, अगर बात करें MaximumPowerTransferTheorem की, तो मान लीजिए कोई भी नेटवर्क है या कोई भी एक्टिव नेटवर्क या फिर कोई भी बहुत कॉम्प्लिकेटेड नेटवर्क है, वहाँ से आपको क्या करना है, मैक्सिमम पावर को ट्रांसफर करना है। तो मैक्सिमम पावर की कंडीशन होगी, आप मैक्सिमम पावर को तभी ट्रांसफर कर पाओगे फ्रेंड्स कि जब उसका लोड resistance आपके सोर्स resistance के इक्वल होगा, मीन्स बराबर होगा। जब तक बराबर नहीं होगा तब तक हम मैक्सिमम पावर को ट्रांसफर नहीं कर पाएंगे। यही इसका स्टेटमेंट है। तो देखिए यहाँ पर स्टेटमेंट में क्या कहा गया है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, अभी हम इसको बहुत डिटेल में चर्चा करेंगे, तो लास्ट तक बने रहिएगा। और इस पर बेस्ड जो न्यूमेरिकल बनने वाले हैं, जो भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है उसको भी हम आगे डिस्कस करेंगे। तो लास्ट तक बने रहिएगा, तभी आप इसका बहुत अच्छा फ़ायदा उठा पाएंगे फ्रेंड्स। तो चलिए इस, इसका सेशन इसका जो स्टेटमेंट है उसको देखते हैं फ्रेंड्स। अगर स्टेटमेंट की बात करें फ्रेंड्स तो देखिए, देख लीजिए, किसी एक्टिव नेटवर्क में लगे लोड resistance को मैक्सिमम पावर तब ट्रांसफर या तब डिलीवर होती है जब लोड resistance का मान सोर्स resistance, पहला बिंदु क्या हो गया फ्रेंड्स, सोर्स resistance या थेवेनिन resistance या Nortons resistance के तुल्य हो या बराबर हो। अर्थात Load resistance equal to source resistance equal to Thevenin's resistance equal to Norton's resistance. ये क्या है आपकी फ्रेंड्स, ये कंडीशन है MaximumPowerTransfer की। अगर MaximumPowerTransfer आपको करना है किसी भी नेटवर्क में, किसी भी सर्किट में, तो उसकी कंडीशन होगी जब तक उसका लोड resistance उसके सोर्स resistance या थेवेनिन्स resistance या नॉर्टन्स इक्विवेलेंट resistance के बराबर नहीं होगा तब तक हम मैक्सिमम पावर को ट्रांसफ़र नहीं कर पाएंगे। यदि अगर ऐसा है फ्रेंड्स तो हम इसको आसानी से कर पाएंगे, अगर नहीं है ऐसा तो हमको ये बनाने की आवश्यकता या फिर इस कंडीशन को हमको क्या करना होगा, बनाना पड़ेगा, जिससे क्या हो हम मैक्सिमम पावर को लोड को डिलीवर कर सकें। तो चलिए इसका हम स्टेटमेंट, ये तो था स्टेटमेंट में क्या कहा गया है फ्रेंड्स, अगर हम एक, अ, सर्किट के माध्यम से समझें तो देख लीजिए, यहाँ पर मान लीजिए, मान, मान लीजिए कि यहाँ पर आपका कोई भी एक सोर्स कनेक्टेड है, ठीक। अब यहाँ पर क्या है, इसका ये थेवेनिन्स इक्विवेलेंट resistance हो गया। सपोज मान लीजिए थेवेनिन्स इक्विवेलेंट resistance मान लीजिए, या सोर्स resistance मान लीजिए, या नॉर्टन्स resistance मान लीजिए। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आपका लोड resistance कनेक्टेड है, ये है आर एल। फ्रेंड्स अब इस केसेस में क्या किया कहा गया है कि मैक्सिमम पावर तभी आपकी डिलीवर हो सकती है, जो आपकी मैक्सिमम पावर है वो लोड को तब डिलीवर हो सकती है जब आपका जो लोड resistance है, मीन्स लोड resistance बोले तो आर एल आपके थेवेनिन्स इक्विवेलेंट resistance के इक्वल होगा। फ्रेंड्स ये बहुत बड़ी कंडीशन है, इसी कंडीशन में आप मैक्सिमम पावर का ट्रांसफर करा पाएंगे इन दोनों की इक्वलिटी बनाकर। इसका रीज़न क्या है फ्रेंड्स, तो इसका रीज़न ये है कि अगर हम बात करें resistance की, तो फ्रेंड्स जो हमारा current है वो लो resistance पाथ फॉलो करेगा। मान लीजिए एक एग्जांपल लेते हैं, लो resistance, resistance पाथ का मतलब है कि मान लीजिए हमारा जो लोड है, तो हो सकता है कभी-कभार ऐसा हो कि जो लोड है उसका resistance ज़्यादा हो जाए, हाई हो जाए, और जो आपका थेवेनिन्स resistance है उसका मान कम हो जाए। फ्रेंड्स अगर आपका मान यहाँ पर थेवेनिन्स resistance का मान कम हो जाएगा तो उस केसेस में क्या होगा, लोड तक current पहुंच ही नहीं पाएगी, सारी की सारी current यहीं पर डिसिपेट हो जाएगी। तो उस केसेस में क्या होगा, हमारी पावर का यहीं, अ, लॉसेस हो जाएगा और हमारी पावर 100% पावर यहाँ तक नहीं पहुँच पाएगी। तो उस केसेस में क्या होगा कि हमारे जो resistance है वो इक्वल होना चाहिए, तभी हम क्या करेंगे, मैक्सिमम पावर को ट्रांसफ़र कर पाएंगे, अदरवाइज हम नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो ये था इसका स्टेटमेंट। फ्रेंड्स अगर हम इसके नेक्स्ट पॉइंट की बात करें या फिर अगर हम इंग्लिश की बात करें, क्योंकि हम दोनों कंडीशन, दोनों कंडीशन को फुलफिल करके चल रहे हैं, इंग्लिश और हिंदी। कुछ बच्चे बोलते हैं सर इंग्लिश, कुछ बच्चे बोलते हैं हिंदी, तो हम क्या कर रहे हैं, बाइलिंगुअल रख रहे हैं, इंग्लिश और हिंदी दोनों को लेकर चल रहे हैं। तो फ्रेंड्स अगर इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश में देख लीजिए इसका स्टेटमेंट क्या है, the MaximumPowerTransfer theorems for DC network state that the maximum power will be delivered to the load resistance when the load resistance is equal to the Thevenin's or Norton's resistance of the network.
Supplying the power that means the condition for MaximumPowerTransferTheorem. तो ये जो कंडीशन है फ्रेंड्स, ये आपकी MaximumPowerTransferTheorem की कंडीशन है। और इस केसेस में क्या होगा कंडीशन में कि जो आपका resistance है, जो लोड resistance है, वो आपके थेवेनिन resistance या नॉर्टन्स resistance के या फिर सोर्स resistance के इक्वल होना चाहिए। इसी कंडीशन में आपकी मैक्सिमम पावर ट्रांसफर हो सकेगी। यही इस वाले स्टेटमेंट में, इस वाले स्टेटमेंट में इंग्लिश में बोला गया है। तो इसको राइट डाउन करते हुए चलिएगा फ्रेंड्स, जिससे आप बहुत अच्छे मार्क्स गेन कर पाएँ। चलिए तो अब हम क्या करेंगे, एक नेटवर्क के थ्रू इसको समझें। तो यहाँ पर देख लीजिए हमने क्या किया, एक नेटवर्क को ड्रॉ किया। यहाँ पर देख लीजिए हमने क्या किया, ये हमारा बी टी एच हो गया, voltage हो गया, ये हमारा क्या है, आर एस हो गया। मीन्स ये हमारा क्या है, R S means source resistance, R T H Thevenin equivalent resistance, R N Norton's equivalent resistance. ये हमारा डीसी सर्किट हो गया या डीसी नेटवर्क हो गया, ठीक। तो अब क्या है फ्रेंड्स कि बोला गया है कि यहाँ लोड को आपको क्या करना है, मैक्सिमम पावर का ट्रांसफर करना है। और मैंने कहा फ्रेंड्स कि ये सभी जानते हैं शायद कि फ्रेंड्स अगर current की बात करें तो current क्या करेगी, लो resistance पाथ फॉलो करेगी। जब लो resistance पाथ फॉलो करेगी तो उस केसेस में क्या होगा, मान लीजिए धोखे से यहाँ वाला जो resistance है वो बहुत हाई हो जाए या बहुत कम हो जाए। लेट सपोज कि यहाँ का जो resistance है वो कम हो गया, यहाँ का resistance हाई हो गया। इस केसेस में फ्रेंड्स क्या होगा कि यहाँ तक हमारी जो current है वो इतनी एफिशिएंटली नहीं पहुँच पाएगी, यहीं पर वो क्या करेगी, डिसिपेट होना शुरू हो जाएगी, जो पावर है वो यहीं पर क्या होगी, लॉस्ट होना शुरू हो जाएगी। उस केसेस में क्या होगा कि हमारी जो एफिशिएंसी है वो डिक्रीज हो जाएगी। तो इस केसेस में हम क्या करेंगे, इस एफिशिएंसी को इंक्रीज करने के लिए या इस परिस्थिति को रिमूव करने के लिए हम क्या करेंगे, हमारा जो ये वाला resistance है वो हम लो resistance के इक्वल कर देंगे। जब हमारा जो सोर्स resistance है और जो हमारा थेवेनिन इक्विवेलेंट resistance है या फिर नॉर्टन्स इक्विवेलेंट resistance है वो लोड resistance के इक्वल होगा, उस केसेस में क्या होगी, यहाँ से हमारी मैक्सिमम पावर ट्रांसफर होगी। यही हमारी कंडीशन है। तो चलिए इसका प्रूफ देखते हैं, इसका डेरिवेशन देखते हैं फ्रेंड्स। तो डेरिवेशन क्या होगा फ्रेंड्स, अगर हम बात करें तो हम डीसी नेटवर्क की बात करें, क्योंकि अभी हम, अभी हम यहाँ पर डीसी नेटवर्क को ही पढ़ रहे हैं। जब हम एसी सर्किट एनालिसिस देखेंगे तो वहाँ पर हम एसी की बात करेंगे। तो यहाँ पर फर्स्ट स्टेप क्या होगी फ्रेंड्स, डीसी नेटवर्क के लिए। अब डीसी नेटवर्क के लिए क्या होगा फ्रेंड्स, परिपथ में धारा, लोड current आप कैसे निकालोगे, लोड current होती है friends I L equal to B T H upon R T H plus L. क्यों? क्योंकि अगर आप इस वाले फॉर्मूले को इसमें, इस वाले सर्किट में फ्रेंड्स आप अप्लाई करोगे, के बी एल आप अप्लाई करोगे तो कुछ इसी प्रकार से आपके पास इक्वेशन बनेगी। कैसे बनेगी तो देख लीजिए, यहाँ जहाँ इंटर करेगी वो प्लस होगा, जहाँ से निकलेगी वो माइनस होगा, जहाँ इंटर करेगी current वो प्लस, जहाँ से इंटर आउट गोइंग होगी वो माइनस हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर आप के बी एल अप्लाई करिए, के बी एल जब आप अप्लाई करोगे तो B T H माइनस यहाँ से current इन हुई फ्रेंड्स, तो आई हमने आर टी एच लेकर चले हम, ठीक है। उसके बाद जहाँ से निकलती है वो वाला साइन लेते हैं फ्रेंड्स, तो यहाँ से कहाँ से निकल रही है, पास हो रही है, माइनस से बाहर निकल रही है current. इसी प्रकार यहाँ पॉजिटिव से इंटर कर रही है, माइनस से बाहर निकल रही है, तो अगेन हमने क्या किया, नेगेटिव साइन ले लिया, आर एल, और यहाँ भी आर एल है, लोड current है, और इसको मैं हमने मान लिया आर इक्वल टू ज़ीरो, तो ज़ीरो हो गया फ्रेंड्स, ठीक। अब आप क्या करोगे, जब ये वाली इक्वेशन इसको इक्वेट करोगे तो ये कुछ इस तरह से हो जाएगी, और जो आपका आई है I L उसको आप कॉमन ले लोगे तो यहाँ बचेगा R T H plus R L, इतना बचने वाला है। अब जब आप I L की वैल्यू की फाइंड, वैल्यू फाइंड करोगे, I L को फाइंड करोगे फ्रेंड्स, तो जब आप I L को फाइंड करोगे तो जो बी टी एच है उसके अपॉन में दोनों जो resistance है वो पहुंच जाएंगे। कैसे, R T H plus R L. तो ये था फ्रेंड्स आपका सुपर जो MaximumPowerTransferTheorem थी उसका current या लोड current कैसे निकालेंगे। तो लोड current कैसे निकालेंगे, तो यहाँ यही निकला हुआ है, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि जो ये वाला पॉइंट है यहाँ पर आपने क्या किया, लोड current को कैलकुलेट किया, इसको आपने इक्वेशन वन बना लिया फ्रेंड्स। अब लोड resistance आर एल में व्यय शक्ति, अब आप क्या कर रहे हो, जो पावर डेसिपेट हुई है या डिलीवर्ड हुई है, deliver power deliver to the load, जो लोड को पावर डिलीवर हुई है उसको अगर आप निकालोगे तो होगा पी डी, डी मतलब delivered, power deliver to the load, I L square और आर एल। लोड resistance में हो रही है इसलिए हमने क्या किया, लोड current है और लोड resistance. अब फ्रेंड्स हमने क्या किया, फ्रॉम इक्वेशन वन, यहाँ आपने क्या किया, from equation one, equation one क्या है फ्रेंड्स, I L की वैल्यू हमने क्या की, यहाँ पर पुट कर दी, I L की वैल्यू ये है, इसको हमने पुट किया तो इसका स्क्वायर हो गया। अब आप जब इसको कैलकुलेट करोगे इस वाले पॉइंट को फ्रेंड्स, तो कैलकुलेट करेंगे तो कुछ इस तरह से बनेगा, ऊपर जो स्क्वायर है इस पर बी टी एच का स्क्वायर हो जाएगा, तो यहाँ देख लीजिए B T H, R L कितना है, आर एल हो गया, अपॉन में क्या है, इस वाले का होल स्क्वायर बन जाएगा, तो यहाँ पर होल स्क्वायर बन गया। इसको आपने मान लिया इक्वेशन टू फ्रेंड्स, ठीक। एक दो इक्वेशन आपको आपके पास आ चुकी हैं फ्रेंड्स। अब आपने क्या किया, पहले आप इसको रिप्रेजेंट करोगे कि क्या कौन कौन सी चीज़ किसको डिनोट करने वाली। तो आपने क्या किया, जहाँ आर एस क्या है आपका स्थिर resistance या कांस्टेंट resistance हो गया, सोर्स resistance बोल सकते हैं, और जो आपका एल है फ्रेंड्स, यहाँ एक चीज़ ध्यान रखिएगा, R T H, R H ना करके आर टी एच करिएगा, क्योंकि यहाँ पर हमने आर एस नहीं लिया है, हमने यहाँ पर आर टी एच लिया है, ठीक है। तो आर टी एच लिखना, आर टी एच क्या है, स्थिर है, कांस्टेंट हो गया। जबकि आपका लोड जो है, हमेशा आपको पता है कि जो लोड होता है वो वेरिएबल होता है, हमेशा घटता बढ़ता रहता है। तो आपका जो आर एल है वो लोड है, और यहाँ पर इसीलिए बोला गया है चर है, चर मीन्स वेरिएबल है। तो मैक्सिमम पावर के लिए आर एल के सापेक्ष अवकलन करके अब आप क्या करोगे, आर एल वेरिएबल है, वेरिएबल के लिए आप अवकलन करते हैं, अवकलन किसके सापेक्ष होगा, डिफरेंशिएशन। डिफरेंशिएशन फ्रेंड्स आप जो चर होती है, जो वेरिएबल होता है उसके लिए करते हैं। तो आपने इसका अवकलन करके, और ये है आपकी मैक्सिमम पावर की कंडीशन, या फिर किसी भी मैक्सिमम, अ, जो कंडीशन है मैक्सिमम क्वांटिटी ज्ञात करना होती है, आपको फाइंड करना होती है, तो आप क्या करते हो, डिफ्रेंशिएट करके और इक्वल ज़ीरो पुट कर देते हो, डिफ्रेंशिएट करके ज़ीरो पुट कर देते हैं। तो यहाँ पर मैक्सिमम पावर के लिए आप क्या करोगे, डिफ्रेंशिएट करने के बाद जो भी डिफरेंशियल है उसको इक्वल टू ज़ीरो कर दोगे। तो यहाँ देख लीजिए आपने क्या किया फ्रेंड्स, यहाँ से आपने इसका डिफरेंशियल किया। इंग्लिश में आप लिखोगे take in differentiate with respect to L, ठीक है, एल के रिस्पेक्ट में आपने डिफरेंशिएशन किया। अब आप जब एल के सापेक्ष करोगे फ्रेंड्स, तो यहाँ पर देख लीजिए इस वाले में हुआ है यहाँ पर डिफरेंशियल। तो अब ये आपका न्यूमरेटर हो गया, ये डिनोमिनेटर हो गया, मतलब अंश हो गया, ये हर हो गया। तो ये क्या है, अंश बटे हर वाला फॉर्मूला लगने वाला है डिफरेंशियल में। तो सबसे पहले क्या करते हैं फ्रेंड्स, डिफरेंशियल करते समय हम जो हमारा हर है उसको एज it is रखते हैं और जो अंश होता है उसका करते हैं, मीन्स अंश का होगा, हर को हम ऐसे रखते हैं। तो यहाँ देख लीजिए हमने क्या किया फ्रेंड्स, अंश को जो हमारा हर है उसको एज it is छोड़ा, हमने क्या किया, अंश का किया। तो हमारी चर क्या है, आर एल है, तो आर एल के सापेक्ष करना है। बी टी एच जो है वो कांस्टेंट है, इसलिए हमने क्या किया उसको अलग रख दिया, ठीक है। इसी प्रकार अब माइनस का साइन लगाते हैं और जिसका किया होता है डिफरेंशियल उसको छोड़ देते हैं। किसका किया है डिफरेंशियल, सेकंड वाले का, मीन्स जो न्यूमरेटर है उसका, उसका डिफरेंशियल किया है, तो इसमें हम क्या करेंगे, न्यूमरेटर को छोड़ देंगे और डिनोमिनेटर का करेंगे। अपॉन में क्या होता है फ्रेंड्स, जो डिनोमिनेटर होता है उसका स्क्वायर हो जाता है। तो जब ऑलरेडी यहाँ पर स्क्वायर है फ्रेंड्स, इसके पास एक स्क्वायर और होगा तो यहाँ पर पावर आ जाएगी चार, ठीक। तो ये डिफरेंशियल था। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, इसको कैलकुलेट करिए। जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर देख लीजिए, आपने जब इसको कैलकुलेट किया तो जब आप कैलकुलेट करेंगे D P D upon D R L, तो आपने क्या किया, जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ आर एल की वैल्यू कितनी हो जाती है फ्रेंड्स, जो एक्स होता है डी, आप सपोज करिए आप ये पढ़ के आए होंगे, अगर आप इसका डिफरेंशियल करते हैं तो कितना आता है, वन आता है फ्रेंड्स। तो मीन्स यहाँ आपका आर एक्स है तो एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहे हो। अब है क्या यहाँ पर, यहाँ एल है, तो आप क्या कर रहे हो, आर सॉरी आर है, तो आप आर एल है, तो आर एल के जब आप रिस्पेक्ट में करोगे तो इसका मान भी तो वन आएगा फ्रेंड्स। तो यही आपका क्या हो गया, यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ वाली जो कंडीशन है उसमें क्या हुआ, इसका आर एल का मान हो गया यहाँ पर वन, ये है, ठीक है। और ये तो एज it is रहना है। अब जो पावर होती है उसका होता है पहले, कैसे होता है तो एक बार मैं आपको बता दे रहा हूँ। देखिए अगर ऐसे आप इसका डिफरेंशियल कर रहे हैं एक्स की पावर एन का फ्रेंड्स, तो आपने अगर इसका डिफरेंशियल किया तो इसका डिफरेंशियल क्या होगा फ्रेंड्स, पावर आगे आती है और क्या होता है, पावर में से एक सब्ट्रैक्ट हो जाता है, ये होता है। तो कुछ यही बन रहा है फ्रेंड्स, इसको लिख लीजिएगा। फिर देखिए, देखिए अब कुछ यही बन रहा है ऊपर वाले में, यहाँ पर पावर थी, एक सेकेंड, यहाँ पावर है फ्रेंड्स, ये है पावर। तो जब ये पावर है तो पावर क्या होगी, पावर आगे आ जाएगी, पावर आगे आएगी और क्या होगा, पावर में से एक घट जाएगा। तो जब आप घटाओगे फ्रेंड्स तो कुछ इस तरह से आपके पास वैल्यू आएगी दो माइनस एक, और जब ये घटेगा तो एक ही बच जाएगी। तो यही किया है, आप देख लीजिए यहाँ पर ये घटा लिया और ये अभी चर पूरा सॉल्व नहीं हुआ है, अभी हमने इसको सपोज किया है, मतलब मान लिया है कि इसको हमने x मान लिया पूरे को, पर ये x है नहीं, मतलब x जहाँ x होता था वहाँ x मानते थे, पर यहाँ क्या है RL, हमने क्या किया इस पूरे को RL माना है, पर ये RL है नहीं फ्रेंड्स, ये वाला तो RL नहीं है, तो हम क्या करेंगे जो इंटरनली पार्ट्स हैं उसको भी हम सॉल्व करेंगे। तो एक बार फिर अंदर का भी होगा डिफरेंशियल, तो ये तो क्या है आपका कांस्टेंट है, और कांस्टेंट का क्या होता है जीरो हो जाता है, और ये क्या है वेरिएबल है, तो वेरिएबल का RL का वन हो गया, ठीक। तो इस प्रकार आपने क्या किया डिफरेंशियल को सॉल्व कर लिया। अब अपॉन वाले को एज it is रखेंगे, अपॉन में कुछ नहीं किया फ्रेंड्स। तो अब जब हम नेक्स्ट स्टेप की बात करें तो नेक्स्ट स्टेप में देख लीजिए यहाँ पर तो कुछ नहीं हुआ फ्रेंड्स, वन की अगर मल्टीप्लाई करोगे यहाँ पर तो इतना ही आ जाना है। और अब आप क्या कर रहे हो इस वाले को कैलकुलेट कर रहे हो, यहाँ इसका कोई मतलब नहीं बचा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बचा friends, B T H square R L into two R T H plus R L. अब क्या करेंगे इन दोनों में हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, जो दोनों में है उसको कॉमन निकाल लो। तो देख लीजिए दोनों में क्या है, तो R T H plus R L ये है कॉमन, तो यहाँ पर देखिए आर टी एच और आर एल कॉमन हो गया, और ये क्या है आपका बी टी एच हो गया फ्रेंड्स ये वाला। तो अब जो बचेगा उसको लिख लेंगे फ्रेंड्स। अब बचा क्या यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर आपका बचा कुछ आर टी एच, यहाँ पर फ्रेंड्स ए होल स्क्वायर है ना, तो एक तो बचेगा, एक आपने कॉमन निकाल लिया तो एक पावर एक तो बच जाएगी पावर, कहने का मतलब दो थी तो R T H plus R L, और यहाँ पर ये कॉमन में चला गया फ्रेंड्स और ये कॉमन चला गया, तो बचा क्या टू बचा और आर एल बचा, तो यहाँ पर बचा टू आर एल, ठीक है। अब यहाँ पर अगर आप इसको इसमें से घटाओगे तो माइनस का एक आ जाएगा, वो यहाँ बच गया, ठीक है। और अपॉन में क्या है, अपॉन में अपॉन वाले को कुछ नहीं करना है friends, upon as it is बना हुआ है आपका। अब आपने क्या किया, अपॉन को एज it is रखा। अब यहाँ से आप क्या करोगे, ऊपर नीचे क्रॉस कैंसिल आउट करोगे इसको। जब आप कैंसिल आउट कर रहे हो तो नीचे अपॉन में पावर चार है, ऊपर एक है, तो एक कटेगा तीन तो बचेगा फ्रेंड्स, तो क्या बचा तीन बचा, यहाँ पर पावर थ्री बची, ठीक है। तो यहाँ पर अब आपके पास फाइनली जो वैल्यू है वो इतनी आ चुकी, D P D upon D R L equal to B T H square into R T H minus R L upon R T H plus R L का होल क्यूब, इतना बचा। इसको आपने मान लिया इक्वेशन थर्ड फ्रेंड्स। अब आप क्या करोगे फॉर MaximumPowerTransfer, तो MaximumPowerTransfer की कंडीशन क्या होती है फ्रेंड्स, जो डिफरेंशियल करते हो उसका स्क्वायर कर देते हो, तो जो आपने यहाँ पर जो किया उसका स्क्वायर कर दिया यहाँ पर, सॉरी जो आपने डिफरेंशियल किया उसकी जगह आप स्क्वायर नहीं उसकी जगह जीरो पुट कर देते हो। तो जब आप जीरो पुट करोगे तो यहाँ पर देख लीजिए, जब जीरो पुट किया तो इस थर्ड वाली इक्वेशन में आपने क्या किया, जीरो पुट कर दिया यहाँ पर। जब जीरो पुट करोगे तो ये सारी जब वैल्यू कैलकुलेट करी आपने, तो जब इक्वेट करोगे इसको तो कुछ इस तरह से आपके पास ये वैल्यू मिल जाएगी फ्रेंड्स। तो यहाँ जब ये वैल्यू आ गई आपकी ये वाली लास्ट ये वाली, तो आप क्या करोगे यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे। अब आपके पास इसको ये वाली वैल्यू फाइंड करना है, ये जब आप इसको फाइंड करोगे तो ये वाली जो अपॉन वाली है इसके मल्टीप्लाई में जाएगी तो ज़ीरो बन जाएगा, और ये जो है वो इसके अपॉन में जाएगी तो वो भी ज़ीरो बन जाएगा। तो सिर्फ आपके पास इतनी वैल्यू आ गई। अब माइनस वाले को आप क्या करोगे, इक्वल टू के बराबर के उस साइड लेकर जाओगे तो ये क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, और आप इसको फिर सीधा करके लिख लोगे, सिंपल करके लिख लोगे, तो आपके पास आ चुकी है ये वाली value R T H equal to R L. तो ये वैल्यू आ गई। अब आप क्या करोगे, आर एल का मान समीकरण दो में रखने पर, the value R R L put in equation two, तो आपने इक्वेशन टू में पुट की। अब इक्वेशन टू क्या थी फ्रेंड्स, इक्वेशन टू ये थी, तो जहाँ जहाँ आर एल था वहाँ वहाँ आप क्या करोगे, आर टी एच पुट कर दोगे, यहाँ आर एल यहाँ आर एल। तो आपने क्या किया, यहाँ भी आर टी एच पुट कर दिया और यहाँ भी आर टी एच पुट कर दिया। जब आप यहाँ यहाँ आर टी एच पुट करोगे, देख लीजिए यहाँ पर पुट किया, यहाँ पर पुट किया, तो आपके पास यहाँ पर टू आ जाएगा, ये दोनों सेम होगा तो टू होगा, और इसका स्क्वायर कर लीजिए। जब आप स्क्वायर करोगे तो यहाँ पर देख लीजिए ऊपर यहाँ पर क्या है आपके पास, आपके पास आर टी एच है, अपॉन में क्या है टू आर टी एच। अब जब स्क्वायर करोगे तो फोर आ जाएगा और ये पावर दो हो जाएगी, तो एक से एक तो कट ही जाएगा फ्रेंड्स। तो यहाँ पर सिर्फ बचेगा आपके पास P D max equal to max मतलब maximum, P D X, P D max equal to B T H square upon four R T H. तो ये है फ्रेंड्स आपकी फाइनली डेरिवेशन किसका, MaximumPowerTransferTheorem का। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है फ्रेंड, ये एग्जाम में लास्ट टू ईयर पहले आई थी फ्रेंड्स, तो इस बार भी हो सकता है आ जाए, तो इसको देखकर जाइएगा और इसका न्यूमेरिकल भी देखकर जाइएगा फ्रेंड्स। फ्रेंड्स इसके न्यूमेरिकल की देखते हैं, न्यूमेरिकल का कॉन्सेप्ट क्या है। तो न्यूमेरिकल दे रखा है, एक आपको नेटवर्क दे रखा है, बोला गया है कि जो हमारा नेटवर्क है उसमें लोड में MaximumPowerTransferTheorem की हेल्प से आर एल में मैक्सिमम पावर का पावर ज्ञात करना है, आर एल का मान, सॉरी आर एल का मान ज्ञात करना है और आपको मैक्सिमम पावर ज्ञात करनी है फ्रेंड्स। इसका मान आपको ज्ञात करना है और इसका मान ज्ञात करना है, मैक्सिमम पावर ज्ञात करनी है। तो फ्रेंड्स जैसा मैंने आपको बताया कि आपको क्या करना होता है, कंडीशन बनाना होती है कि जो resistance है उसको इक्वल करना होता है, तो आपको resistance इक्वल करना होगा और दूसरी केसेस में क्या होगा, उसकी current जो पावर है मैक्सिमम पावर उसकी वैल्यू फाइंड करना। तो चलिए देखते हैं हमारा जो स्टेप है वो क्या होगी। तो पहली स्टेप में आप क्या करोगे, बी टी एच को कैलकुलेट करोगे फ्रेंड्स। तो हल करने में पहली स्टेप आप बनाओगे, पहली स्टेप में क्या है फ्रेंड्स आपके पास वी टी एच की गणना करना, ठीक है। तो बी एच की गणना कैसे करेंगे फ्रेंड्स, अब हम हमारे पास जो भी लोड होता है उसको आपको पता है कि उस Branch को क्या करते हैं, रिमूव कर देते हैं, ठीक है। तो आपने क्या किया, रिमूव कर दी लोड Branch को। जब आप लोड Branch को रिमूव करोगे तो यहाँ पर आपके पास इसको आपने लेट कर लिया बी टी एच, और यहाँ से जब आप बी टी एच की वैल्यू फाइंड करोगे तो फ्रेंड्स यहाँ देख लीजिए, यहाँ पर अब आपका voltage डिवीजन रूल लगने वाला है। फ्रेंड्स इससे पहले प्रीवियस लेक्चर में मैं कवर कर चुका हूँ voltage डिवीजन रूल, तो उसको देख लीजिएगा। तो अब यहाँ पर अगर हम voltage डिवीजन रूल की बात करें तो voltage डिवीजन रूल क्या है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर है B T H equal to B T into resistance of opposite branch upon resistance of opposite branch plus resistance of parallel branch. Parallel branch का resistance निकालना है, मतलब यहाँ रखना है। तो यहाँ पर आप जब बी टी एच को फाइंड, फाइंड करोगे तो यहाँ देख लीजिए B T H equal to total voltage into opposite branch का resistance. तो अपोजिट Branch का resistance क्या था फ्रेंड्स? अपोजिट Branch का resistance जो है वो आपके पास ये है हंड्रेड, ठीक है, और अपोजिट Branch का resistance अपॉन जहां आप जिसके अक्रॉस voltage को फाइंड करो, तो इसके अक्रॉस आप voltage को फाइंड करो, तो इसका voltage ये हो गया, ठीक। तो इस तरह से आप जब इसको कैलकुलेट करोगे तो आपके पास जो है वो voltage की वैल्यू आ गई फिफ्टी वोल्ट, ठीक है। तो पचास वोल्ट आ गई आपकी B T H, Thevenin equivalent जो voltage है वो आपके पास आ गई पचास वोल्ट। अब सेकंड स्टेप पर आते हैं। सेकंड स्टेप फ्रेंड्स आपकी है कि जो आपका आर टी एच है उसको उसकी गणना करना। तो आर टी एच की गणना देखिए कैसे करेंगे। आर टी एच की अगर हम गणना करेंगे फ्रेंड्स तो हम क्या करेंगे, जो भी हमारे पास voltage सोर्स था उसको हम क्या करेंगे, शॉर्ट सर्किट बनाएंगे। तो हमने बना दिया शॉर्ट सर्किट। अब यहाँ से हम इसको कैलकुलेट कर रहे हैं आर टी एच को, तो ये है हमारा अपोजिट Branch का resistance, मीन्स ये दोनों क्या है, पैरेलल में है, और ये क्या है हमारा सीरीज में है। तो हमारा 150 सीरीज और 100 100 क्या है, पैरेलल में होगा। तो हम 100 को 100 से कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर हमारा 50 आ गया, और 150 ऑलरेडी है हमारे पास सीरीज में कनेक्टेड। तो जब हम इक्विवेलेंट resistance या फिर थेवेनिन इक्विवेलेंट resistance को फाइंड करेंगे तो हमारे पास 200 ओम आ गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, according to maximum power transfer theorem rule apply कर दिया। रूल क्या था, लोड resistance और Thevenin resistance equal to equal होगा, इक्वल होता है, बिल्कुल इक्वल होता है। तो पहला आपके पास आंसर आ चुका है, आपके पास पहला आंसर आ गया ये लोड resistance की वैल्यू फाइंड करना थी। अब सेकंड स्टेप में बोला गया फ्रेंड्स आपसे मैक्सिमम पावर की, तो मैक्सिमम पावर आप कैसे निकालेंगे देख लीजिए। स्टेप थर्ड आपने लिखी और लिखी मैक्सिमम पावर की गणना। तो मैक्सिमम पावर की गणना कैसे करेंगे, P D max equal to B T H का square upon four R T H. तो बी टी एच आप निकाल चुके हो फिफ्टी, तो फ्रेंड्स अगर आप फिफ्टी के स्क्वायर करोगे, फिफ्टी ये है, बी टी एच की वैल्यू थी फिफ्टी, अपॉन में क्या है आपका फोर, आर टी एच की वैल्यू आपके पास आ चुकी है टू हंड्रेड। अब जब आप इसको कैलकुलेट करोगे तो देख लीजिए आपके पास आने वाला है three point one two five watt, ये आ गई आपके पास मैक्सिमम पावर। तो फ्रेंड्स ये दोनों आपको कैसे लगे आप बताइएगा, और एक आपको होमवर्क में मैं न्यूमेरिकल दे रहा हूँ उसको जरूर सॉल्व करिएगा और कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर इसका बताइएगा। तो फ्रेंड्स कैसा लगा ये सेशन, आप इसको ज़रूर लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अपने साथियों के साथ इसको शेयर कर लीजिए, जिससे इस कोरोना प्रोटोकॉल में ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इस सेशन का फ़ायदा उठा सकें और एग्ज़ाम से पहले अपना पूरा कोर्स कंप्लीट कर सकें। तो चलिए फ्रेंड्स अब नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं।